Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 28th of June 2023. तो गाइस आज है तारीख 28 जून 2023 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम पाँच बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। दोस्तों इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज जैसे कि PIB, down to earth, लाइमेट, इन सभी के न्यूज़ आर्टिकल्स को भी प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का जो एंड है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मिस मत करना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको टेस्ट की प्रैक्टिस करवाई जाती है। पूरे लेक्चर को कान खोलकर फुल कंसंट्रेशन के साथ में सुनना है, इससे आपकी मेमोरी भी बूस्ट होगी। जब सब कुछ अच्छे से सुनोगे, लास्ट में आपको टेस्ट दिया गया उसको अटेम्प्ट करना, आपके अंदर एक हाई कॉन्फिडेंस नजर आएगा कि हाँ यार मैंने आज के इस लेक्चर से कुछ तो सीखा है। क्वेश्चंस भी यहाँ पे मैंने आज प्रैक्टिस किए हैं। बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो उसके लिए आपने टेलीग्राम पर जाना है, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना है Deepak Yadav Education यूपीएससी, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो, वहाँ पे जाके अगेन आपने लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा, जहाँ पर तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। चलो फिर स्टार्ट करते हैं सेशन को। आज का सेशन थोड़ा सा रेलिवेंट है। काफ़ी सारे आर्टिकल्स जो कि न्यूज़ में इर्द गिर्द चल रहे हैं, सभी आर्टिकल्स के रिगार्डिंग मैं टू द पॉइंट एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्फॉर्मेशन को देने की कोशिश करने वाला हूँ। नंबर वन आर्टिकल बात करता है इजिप्ट के बारे में। दोस्तों इजिप्ट एक ऐसा देश है जो कि लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। तो इजिप्ट को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपने पता होने चाहिए, क्योंकि इस साल दो तीन बार लगातार मेजर कारण की वजह से इजिप्ट न्यूज़ में आया है। जो हाल ही का कारण है वो है हमारे भारत के प्रधानमंत्री जो रिसेंटली गए थे यूएसए के विजिट पर, आते हुए इजिप्ट होकर आए हैं। तो इजिप्ट की कैपिटल जो कायरो है वहां पर भी पहली बार उन्होंने विजिट किया। इस वजह से इजिप्ट का लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब लोकेशन में आपने पढ़ना क्या होता है इसको लेकर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि देखो जब भी कोई देश न्यूज़ में होता है तो उसके लिए क्या क्या पढ़ना होता है। नंबर वन पॉइंट, उस देश का लोकेशन कहाँ पर स्थित है। देखो इजिप्ट बेसिकली एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है। पहला सवाल यही आता है कि आपको यहाँ पे ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ जानने को मिलेगी, ये ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री होती क्या है। देखो ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री वो देश होते हैं जो दो कॉन्टिनेंट में कह सकते हो कि स्थित होते हैं। कहोगे नहीं समझ में आया, मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। एग्जाम्पल इजिप्ट का ही ले रहे हैं, तो इजिप्ट आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा। तो इजिप्ट का कुछ हिस्सा तो अफ्रीका वाले कॉन्टिनेंट में आता है, लेकिन इसका एक छोटा सा हिस्सा एशिया वाले कॉन्टिनेंट में भी आता है। इस वजह से इसको हम ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री बोलते हैं। ऐसे कई सारी कंट्रीज हैं। दूसरा एग्जाम्पल टर्की का। टर्की का हिस्सा देखो, यहाँ पर एक छोटा हिस्सा यूरोप में भी आता है, छोटा हिस्सा एशिया में भी आता है। तो अगेन टर्की भी एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है।
समझ गए इस बात को। फिर यहाँ पे बात आती है पनामा की। पनामा का कुछ हिस्सा नॉर्थ अमेरिका में आता है, कुछ हिस्सा साउथ अमेरिका में आता है। तो ये भी एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है जो दो कॉन्टिनेंट्स के अंदर में शेयर हुए हुए देश हैं। क्लियर हो गया। तो इजिप्ट का जो एक हिस्सा है वो तो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, बड़ा वाला हिस्सा अफ्रीका वाले कॉन्टिनेंट में है। दूसरा एक छोटा सा हिस्सा सिनाई पेनिनसुला के पास आपको देखने को मिल जाता है। मैं आपको अगर आपको मैप में दिखाऊं तो पहले तो ये वाला मैप देखो, इजिप्ट है कहाँ पर, देखो ये पूरे दुनिया का मैप है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंडिया, इंडिया से आपने इधर जाना है वेस्टर्न साइड में। यहाँ पर आपको दिखेगा पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। इस अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में ऊपर की साइड में आपको कोने में इजिप्ट नजर आएगा। तो यहाँ पे देखोगे मैंने लाइन जो ड्रॉ की है, इससे इधर ये पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, लेकिन इसके इधर एशिया वाला हिस्सा है। एशिया का खासकर वेस्टर्न एशिया वाला रीजन है। यहाँ पर एक छोटा सा आपको पेनिनसुलर रीजन दिख रहा होगा, ये वाला, ये भी यहाँ पर इजिप्ट के अंदर में आता है। इसको हम लोग सिनाई पेनिनसुला के नाम से जानते हैं। अच्छा, पेनिनसुला क्या होता है मैंने आपको पहले ही पता रखा है। एक ऐसा लैंड एरिया जो कि तीन जगह से पानी से घिरा हुआ हो, और ऐसे ही आपको सिनाई पेनिनसुला भी नजर आता है। समझ गए। तो यह है इजिप्ट एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री जो कि कहाँ कहाँ पर सिचुएटेड है, लोकेशंस आपने समझ लिए हैं। कैपिटल कायरो है। बाउंड्रीज की बात करेंगे तो इजिप्ट कौन कौन से देश या कौन से समुद्र के साथ में अपने बाउंड्रीज को शेयर करता है, तो नंबर वन पॉइंट, इजिप्ट की जो बॉर्डर है वो मेडिटेरेनियन सी के साथ में लगती है नदर्न साइड से। नदर्न कहाँ पे हो गया, तो अगर आप लोकेशन देखोगे तो ऊपर हो गया नॉर्थ, नीचे हो गया साउथ, इधर हो गया हमारा वेस्ट और इधर हो गया हमारा ईस्ट। ठीक है, तो मान लो यहाँ पर इजिप्ट है, इजिप्ट के नॉर्थ साइड में है मेडिटेरेनियन सी और ईस्टर्न साइड में है रेड सी। चलो मैप में देख लेते हैं। अब आते हैं मैप के ऊपर, तो यह है इजिप्ट। नॉर्थ में कहाँ है, ऊपर नॉर्थ हो गया, ये रहा मेडिटेरेनियन सी, और उसके बाद में ईस्टर्न साइड क्या है हो गया, ये ईस्टर्न साइड हो गया, यहाँ पर आपको रेड सी दिख रहा होगा। समझ गए, तो ये आपका रेड सी हो गया, प्लस गल्फ ऑफ स्वेज भी आपका ईस्टर्न साइड में नजर आता है। आगे आते हैं, अब इजिप्ट, ये तो मैंने आपको बताया कौन कौन से समुद्र के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है। अब ये बात करते हैं कौन कौन से देश के साथ में बाउंड्री शेयर करता है। इजिप्ट की बाउंड्री वेस्टर्न साइड से लीबिया के साथ में शेयर होती है। उसके अलावा पैलेस्टीनियन टेरिटरी जो है, जिसको हम लोग गाजा पट्टी के नाम से जानते हैं, उसके साथ भी शेयर होती है। इसराइल के साथ में भी शेयर होती है नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में, और साउथ में सूडान के साइड से शेयर होती है। अगर यहाँ पर आप देखोगे तो यह इजिप्ट है, नीचे सूडान है, इधर लीबिया पड़ेगा, ऊपर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यह इसराइल हो गया, गाजा पट्टी हो गया। ठीक है, तो ये कुछ कंट्रीज हैं जो कि कहीं ना कहीं इजिप्ट के साथ में अपनी बाउंड्रीज को शेयर कर रहे हैं। इजिप्ट को आज़ादी मिली थी 1922 के अंदर में। ठीक है, यहाँ की पॉपुलेशन 12 मिलियन के आसपास है। इजिप्ट एक सबसे ज़्यादा आबादी वाला अरब वर्ल्ड के अंदर में एक देश माना जाता है। भाषा की बात करेंगे तो मॉडर्न स्टैंडर्ड जो अरेबिक है वो यहाँ पर बोली जाती है। उसके अलावा रिलीजन की बात करेंगे तो इस्लाम सबसे बड़ा डोमिनेंट रिलीजन है इजिप्ट के अंदर में। एस्टिमेशन एक अंदाज़ा है कि इजिप्ट में 85 से लेकर 90 परसेंट जो लोग रह रहे हैं वो सुन्नी मुस्लिम वाले आपको देखने को मिलेंगे। नदियों की बात करेंगे तो जो फेमस नदी है इजिप्ट के अंदर वो है नाइल नदी। नाइल नदी एक लौती नदी है जो कि पूरे इजिप्ट में और पूरे साल बहती है।
98% दुनिया की, सॉरी दुनिया बोल रहा हूँ, 98% पूरे इजिप्ट की, इस देश की जो आबादी है वो इसी नाइल रिवर के वैली के आसपास रहती है। अब आपको इतनी बड़ी रिवर है, बिल्कुल ये एक ऐसी नदी है जो कि पूरे इजिप्ट को क्रॉस करती है। कहाँ पर है तो ये आप दिख रहा होगा, ये इजिप्ट का मैप है, ये रही नाइल नदी, सूडान से निकल कर आ रही है नाइल नदी, है ना, पीछे से आप देख पा रहे होंगे, और ये निकल कर आकर इजिप्ट में एंटर कर कर इस प्रकार से पूरी नाइल नदी यहाँ पर क्रॉस होकर एक डेल्टा बनाते हुए सीधा मेडिटेरेनियन सी के अंदर में गिर जाती है। समझ गए? तो आप देख पा रहे होंगे ये पूरे के पूरे इजिप्ट को इसने क्रॉस किया। तो इसके आसपास रहने वाले लोग हैं, आप आधे से ज़्यादा आबादी इजिप्ट की इस रिवर वैली के आसपास ही रहती है। ठीक है, अब यहीं पर इजिप्ट के पास में आपको स्वेज कैनाल भी नजर आएगा, वो भी पता होना चाहिए। सबसे पहली चीज़ स्वेज कैनाल है कहाँ पर, ये देखो मैप आपको दिखाया था, ये इजिप्ट है, इजिप्ट का ये कुछ हिस्सा है, इसके बीच में से यहाँ पर एक कैनाल, एक छोटी सी जगह बनाई बना दी गई है। पहले एक ज़मीन हुआ करती थी, लेकिन खोद के यहाँ पर इसको खोल दिया गया है, जिससे दो बड़े समुद्र आपस में जुड़ चुके हैं। ऊपर मेडिटेरेनियन सी है, नीचे रेड सी है, दोनों आपस में कनेक्ट हो चुके हैं इस छोटे से रास्ते के माध्यम से। ठीक है, तो यही हमारा कहलाता है स्वेज कैनाल। कैनाल ही बेसिकली होता है जो दो बड़े समुद्र को यहाँ पे कनेक्ट करे, एक छोटा सा नाला बना दिया जाए, उसी को अपन कैनाल बोलते हैं। क्लियर? तो ये इन्फॉर्मेशंस आपने पढ़नी होती है जब जब कोई देश यहाँ पे न्यूज़ में होता है, तो हर एक एस्पेक्ट मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पर वाइट रम्ड वल्चर के बारे में बात की जा रही है। ये जो वल्चर, ये जो गिद्ध आपको दिख रहा है, इसका नाम है वाइट रम्ड वल्चर। इसके शरीर पर कहीं कहीं पर आपको वाइट कलर के पैचेस भी नजर आ रहे होंगे। ठीक है, हुआ क्या है? हुआ यह है कि इस वल्चर के जो पॉपुलेशन है इसको मध्य प्रदेश में वापस से बढ़ाने के लिए अभी हरियाणा से 20 वाइट रम्ड वल्चर्स को मध्य प्रदेश के अंदर लाया गया है। ठीक है, तो वहाँ पे जो वल्चर कंजर्वेशन सेंटर है ना, वहाँ पर एग्जैक्टली लेकर आया गया है हरियाणा से, ताकि मध्य प्रदेश में इस वल्चर की पॉपुलेशन को बढ़ाया जा सके। तो इस वजह से यहाँ पर ये जो वल्चर है वो लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। आपने इसका पिक्चर देखा। अब छोटी छोटी इन्फॉर्मेशंस हैं, जैसे कि ये जो वल्चर है मीडियम साइज़ का है, इसका साइंटिफिक नेम है जिप्स बेंगोलेंसिस। इसको हम लोग Indian white backed vulture plus oriental white backed vulture के नाम से भी जानते हैं। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट नाम है। उसके अलावा जो ये वल्चर है वाइट रम्ड वल्चर, ये इंडिया के साथ साथ Pakistan, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia and southern Vietnam, इन सभी देशों के अंदर में पाया जाता है। केवल इंडिया में नहीं, काफ़ी सारे कंट्रीज में ये देखने को मिलता है। पॉपुलेशन की बात करेंगे, देखो 1980 का एक ऐसा समय था जहां पर दुनिया भर में इन जो वल्चर की पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, लेकिन 2021 तक आते आते इनकी संख्याएं कम हो गई। इनकी संख्या 2021 में 6000 से भी कम बची है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। फीचर्स क्या है, तो एक मीडियम साइज का गिद्ध है ये। इसके जो सर, सर देखोगे तो यहाँ पर कोई ऐसा फैदर इसके सर पर नजर आएगा ही नहीं, है ना। लेकिन बाकी जो इसकी गर्दन है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी है, जो इसके विंग्स हैं, जो इसके पर हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़े आपको देखने को मिलेंगे और जो पूंछ है वो ज़्यादा बड़ी होती नहीं है। शॉर्ट टेल फेदर्स आपको यहाँ पर नजर आएंगे, वो यहाँ पर इसका अपीयरेंस के बारे में बताया गया है। प्लस जो एडल्ट्स जो बड़े साइज़ वाले होते हैं, जो 18 प्लस कह सकते हो, जैसा हम एडल्ट्स में 18 प्लस बोलते हैं ना, वैसे यहाँ पर आप कह सकते हो, जो यहाँ पर जो ये वल्चर्स है जो बड़े साइज़ के होते हैं वो थोड़े से डार्कर कलर में होते हैं और जो छोटे बच्चे होते हैं वल्चर्स में वो थोड़े से यहाँ पर लाइट कलर के देखने को मिल जाते हैं। बाकी क्या क्या फेदर के फीचर्स हैं वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ध्यान में रखना है, जिसको नोट डाउन भी करना है, वो यह है इसका कंजर्वेशन स्टेटस। जो ये वाइट रम्प्ड वल्चर है इसको आईयूसीएन स्टेटस में क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है। क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर में कवर करने का मतलब है ये वल्चर की संख्या बहुत बहुत खतरे में है, इसको बचाना बहुत ज़रूरी है और अगर आज इसको नहीं बचाया गया तो आने वाले समय में इस वल्चर की संख्याएं पूरी तरह से समाप्त हो जाएंगी, इसको एक्सटिंक्ट कैटेगरी में डालना पड़ेगा, एक विलुप्त प्रजाति ये कहलाएगी। ठीक है, उसके अलावा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में कवर किया गया, इसको हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई गई है। कोई अगर इसकी हंटिंग वगैरह करता है तो उसके ऊपर पेनल्टीज चार्ज की जाएंगी। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। दोस्तों एक छोटा सा टारगेट है हमारा 2000 लाइक्स का, आप उसको प्लीज़ अचीव करवा सकते हो और ज़रूर से करना ये काम। बात आती है केदारनाथ मंदिर की। केदारनाथ मंदिर न्यूज़ में बना हुआ है, रीज़न क्या है? उत्तराखंड की सरकार ने हाल ही में एक कमेटी बनाई है ताकि जो एक मैटर निकल कर आए, क्योंकि केदारनाथ मंदिर का जो सैंक्टम सैंक्टोरम है, अंदर वाला गर्भगृह वाला जो हिस्सा है जहाँ पर मेन यहाँ पे शिव जी बैठे हैं, शिवलिंग है, जहाँ पे पूजा की जाती है, तो वहाँ पे गोल्ड की प्लेटिंग को लेकर एक प्रोजेक्ट रखा गया था। तो वहाँ पे 1.2 बिलियन का स्कैम नज़र आ रहा है, उसको लेकर कुछ एलिगेशन है, उसकी जो जांच पड़ताल है वो उसकी उसकी जांच पड़ताल के लिए डिसाइड किया उत्तराखंड की सरकार ने। इस वजह से केदारनाथ मंदिर न्यूज़ में आया है। तो केदारनाथ मंदिर के बारे में हम बात करेंगे। केदारनाथ टेम्पल एक हिंदू टेम्पल है जो कि शिव जी को डेडिकेटेड है। लोकेशन कहाँ पर है? तो इसकी लोकेशन है उत्तराखंड के अंदर में। उत्तराखंड में जो खासकर रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर आपको जो गढ़वाल हिमालय रेंज देखने को मिलेगा मंदाकिनी नदी के जस्ट पास में। तो ऊंचाई लगभग बताई जाती है 3584 मीटर्स की ऊंचाई पर है, गढ़वाल हिमालय रेंज के ऊपर ये मंदिर स्थित है। केदारनाथ जो है छोटा चारधाम का एक हिस्सा है। आपको पता होगा एक बड़ा चारधाम एक छोटा चारधाम है। जब बात करते हैं छोटे चारधाम की तो छोटे चारधाम में आता है केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री। ठीक है, तो केदारनाथ इस छोटे चारधाम का हिस्सा है। प्लस जो हमारे भारत के अंदर में 12 ज्योतिर्लिंगाज हैं, ज्योतिर्लिंगाज जो लॉर्ड शिव जी के हैं, उनमें से एक ज्योतिर्लिंगा आपको केदारनाथ में भी देखने को मिलेगा। नाउ केदारनाथ मंदिर को किसने बनवाया था? तो बोला जाता है कि पांडवास ने यहाँ पर इस केदारनाथ टेम्पल को बनवाया था, जो कि बाद में आदि शंकराचार्य जी ने रिकंस्ट्रक्ट किया था, इसको वापस से बनवाया था एट्थ सेंचुरी एडी के आसपास। आर्किटेक्चर की बात करेंगे तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ईंटें और मसालों का यूज़ किया गया है।
इस मंदिर को बनाया गया बड़े बड़े ग्रे कलर के स्लैब से। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बड़े बड़े यहाँ पर स्लैब्स आपको नजर आएंगे, है ना, ग्रे कलर के, और इनको आपस में फंसाया गया है, इसकी इंटरलॉकिंग की गई है। फंसाने के बाद में यहाँ पर मतलब कोई ऐसा मसालों का जो सीमेंट होता है उसका इतना प्रॉपर यूज़ नहीं है, बट जो ये पत्थर आपको दिख रहे हैं बड़े बड़े साइज़ के ग्रे कलर के, इनकी इंटरलॉकिंग करने के बाद में इस मंदिर को कंस्ट्रक्ट किया गया है। समझ गए। फिर उसके बाद में छोटा चारधाम क्या है मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। ज्योतिर्लिंगास आपको पता है जहाँ पे लॉर्ड शिव जी की पूजा होती है इन द फॉर्म ऑफ ज्योतिर्लिंगम। हमारे देश में 12 मेन ज्योतिर्लिंगास आपको देखने को मिलेंगे और उनमें से 12 के 12 ज्योतिर्लिंगास की जो लिस्ट है ये आपको प्रोवाइड करवा दी गई है। हम लोग केदारनाथ की बात कर रहे हैं तो केदारनाथ ज्योतिर्लिंगा आपको उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग में देखने को मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे देख पाओगे घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंगा, त्र्यंबकेश्वर, काशी विश्वनाथ, नागेश्वर, है ना, इस प्रकार से यहाँ पे आपको और भी नाम देखने को मिल रहे होंगे। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगले आर्टिकल में जो इंडियन नेवल शिप सुनैना है उसके बारे में बात की जा रही है। ये जो जहाज़ आपको दिख रहा है इसका नाम है सुनैना। नाम भले ही प्यारा सा हो लेकिन बहुत खतरनाक यहाँ पर जहाज़ है आईएनएस सुनैना। क्या है मैटर मैं आपको समझाता हूँ। जो ये जहाज़ है ना ये हाल ही में जाता है मोम्बासा। मोम्बासा बेसिकली कीनिया के अंदर में है। तो बाईस बीस से लेकर तेईस जून तक यहाँ पर मोम्बासा में रहता है और ताकि यहाँ पे आप कह सकते हो हम जो अपने बायलैटरल रिलेशंस हैं इंडियन ओशन के अंदर जितने भी देश हैं उनके साथ में रिलेशंस को मेंटेन कर सकें। तो आईएनएस सुनैना की यात्रा यात्रा हुई थी, इस वजह से यह न्यूज़ में है। पहली चीज़ जो ध्यान में रखना है, आईएनएस सुनैना कौन सी क्लास का जहाज़ है? तो ये सरयू क्लास का जहाज़ है। कौन सी क्लास का? सरयू क्लास का। सरयू क्लास का ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। पेट्रोल वेसल कौन से होते हैं? जो निगरानी रखने के लिए यूज़ किए जाते हैं या फिर कह सकते हो समुद्र में दस्तक मारने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो ये एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। सदर्न नेवल कमांड के अंडर में आता है। इसको गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया था। ये जो पूरा वॉरशिप है, जो जहाज़ है, इसमें काफ़ी सारे हथियार हैं। इसका मेन काम है दस्तक मारना, हमारा जो ओशियन है, जो पूरा समुद्र है, उसकी निगरानी करना, है ना, ऑफशोर एसेट्स हो गए उसकी निगरानी करना। इसकी जो स्पीड है 25 नॉट्स के आसपास की स्पीड देखने को मिल जाएगी। इसमें काफ़ी सारे कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स वगैरह लगाए गए हैं, है ना। तो ये सरयू क्लास का जहाज़ है। सरयू में आईएनएस सुनैना तो है ही, इसके अलावा सरयू क्लास के अंदर आईएनएस सुमित्रा और साथ ही साथ में आईएनएस सुमेधा भी आते हैं। ये आपने ध्यान में रखना है, आपसे पूछा जा सकता है डायरेक्टली। बाकी एक एक्सरसाइज, एक अभ्यास है जो कि केनिया की नेवी के साथ में होती है, उस एक्सरसाइज का नाम ध्यान रखना पेसेक्स, ठीक है। तो ये मैरीटाइम पार्टनरशिप अभ्यास है जो कि रिसेंटली किया गया है इंडिया की नेवी और केनिया की नेवी के बीच में, ठीक है। तो इंडियन नेवी केनिया की नेवी के बीच में एक अभ्यास होता है, आपसे पूछा जा सकता है उस अभ्यास का नाम क्या है, पैसेक्स। ये पैसेज एक्सरसाइज यहाँ पर नाम आपने ध्यान में रखना है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में एक सिस्टम के बारे में बात की जा रही है जिसको हम लोग एआईपी सिस्टम के बारे एआईपी सिस्टम बोलते हैं। इसकी फुल फॉर्म है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम। आपने पनडुब्बी के बारे में, सबमरीन के बारे में सुना होगा। कुछ इस प्रकार से सबमरीन नजर आती है जो कि पानी के अंदर चलती है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पानी के अंदर यहाँ पर ये सबमरीन्स चलती हैं। लेकिन सबमरीन सबसे बेस्ट वाली कौन सी होगी? सबसे बेस्ट वाली पनडुब्बी वही होगी जो पानी में लंबे समय तक रह सके।
कुछ सबमरीन ऐसी होती है जिनको सप्ताह में एक बार निकलना ही पड़ता है बाहर अपने आप को रिचार्ज करने के लिए, उसके बाद वापस जाती हैं वो नीचे पानी के अंदर। तो बार बार निकलना पड़ेगा तो उससे सबमरीन को पकड़ा जा सकता है, डिटेक्ट किया जा सकता है। तो वो पनडुब्बी वाली बात उसमें इतनी ज़्यादा रह नहीं जाती है। लेकिन एक पनडुब्बी ऐसी आती है, उसमें एक ऐसा सिस्टम यूज़ किया जाता है जिससे पनडुब्बी वो पानी में लंबे समय तक रह पाती है। उसी सिस्टम को हम लोग एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम बोलते हैं। मैंने आपको सीधे यहाँ पर बता दिया, ज़्यादा कुछ डिटेल से जाने से पहले, लेकिन मैटर क्या है वो समझना होगा। हाल ही में लार्सन एंड टूब्रो, साथ ही साथ में डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, तो Larsen and Toubro and DRDO, इन दोनों ने मिलकर एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है दो एआईपी सिस्टम मॉड्यूल्स को बनाने के लिए, कलवरी क्लास ऑफ सबमरीन्स के लिए, ठीक है, जो खासकर हमारी ESO सबमरीन इंडियन नेवी की कलवरी क्लास वाली उसके लिए। तो एआईपी सिस्टम क्या है, सबमरीन के अंदर प्रॉब्लम क्या होती है मैं आपको बता चुका हूँ कि पानी में लंबे समय तक रुक नहीं पाती हैं, लेकिन एआईपी सिस्टम से वो सबमरीन पानी में लंबे समय तक रुक पाएगी। एआईपी सिस्टम क्या करता है, हमारी सबमरीन को पानी के अंदर में ज़्यादा घंटों तक रोक कर रख सकता है। सबमरीन्स को ज़रूरत होती है कि वो पानी के सरफेस पर, पानी के सतह पर आएँ, अपनी बैटरीज को चार्ज करें, लेकिन एआईपी सिस्टम कहीं ना कहीं वो काम को काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल कर लेगा। दूसरा एआईपी सिस्टम एक और फ़ायदा करता है, सबमरीन जब चलती है तो काफ़ी आवाज़ करती है, नॉइस करती है। अब नॉइस करेगी तो ऑब्वियस सी बात है कोई दूसरा पकड़ लेगा उस सबमरीन को। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो एआईपी सिस्टम है क्या करेगा, सबमरीन का जो नॉइस लेवल है, जो शोर शराबा है, उसको पूरी तरह से कम कर देगा, ठीक है। इससे यहाँ पर सबमरीन को पकड़ पाना या डिटेक्ट कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो यह है हमारा एयर प्रोपल्शन सिस्टम। अब एयर प्रोपल्शन सिस्टम में बेसिकली यहाँ पर अलग अलग प्रकार आते हैं, open cycle system, close cycle, diesel system, इस प्रकार के सिस्टम आते हैं। लेकिन ओवरऑल जब बात करते हैं पनडुब्बियों की, तो सबमरीन में भी दो प्रकार की सबमरीन होती हैं। एक होती है डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन और दूसरी होती है nuclear submarine. Diesel electric submarine को हम लोग कन्वेंशनल सबमरीन के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो कन्वेंशनल या डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है ना, यहाँ पर इस वाली पनडुब्बी को कहीं ना कहीं एक एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है, यानी उसको ऑक्सीजन यानी सांस लेने पड़ता है उस सबमरीन को। उस पनडुब्बी को बार बार बाहर आकर, पानी से बाहर आकर सांस लेना पड़ेगा ताकि अपने डीजल जनरेटर को वो चला सके, है ना। तब जाके यहाँ पर जो डीजल जनरेटर है वो रन करेगा, जिसके बदले में बैटरी चार्ज होंगी, तब वो पनडुब्बी चलेगी। तो यानी इसको पानी से बार बार आना पड़ता है। लेकिन न्यूक्लियर सबमरीन के अंदर में इतना ज़रूरी नहीं है, यहाँ पर परफॉर्मेंस इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है कन्वेंशनल सबमरीन के कंपैरिजन में, ठीक है। तो डीजल वाली सबमरीन्स कौन सी होती हैं वो आप समझ गए। न्यूक्लियर पावर सबमरीन कह सकते हो कि बहुत लंबे समय तक पानी के अंदर रह सकती हैं, पानी के अंदर रह सकती हैं, इनको बाहर निकलने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है इसी से एनर्जी जनरेट होगी, इसी से यहाँ पर वो सबमरीन चलती हुई नजर आएगी। समझ गए। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगले आर्टिकल में ऑरोरास के बारे में डिस्कशन किया गया है। आपने देखा होगा कि जो हमारे पृथ्वी पर जो नदन लाइट्स हैं, नदन लाइट्स को हम हम लोग यहाँ पर ये जो ग्रीन कलर की लाइट दिख रही है इसको नदन लाइट्स भी बोलते हैं।
तो खासकर नॉर्थ पोल पर जो यहाँ पे कुछ कंट्रीज है ना, वहाँ पे जाकर आप इस प्रकार से ये वाली जो लाइट्स हैं वो देख पाते हो ग्रीन कलर की। इसको हम लोग ऑरोरा भी बोलते हैं। अब ये ऑरोरा क्यों है न्यूज़ में, कैसे बनता है, वो सारी बातें आपने पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अभी एक और कारण था जिसकी वजह से रिसेंटली ऑरोरा न्यूज़ में था, क्योंकि दिल्ली से शायद देखा गया था ऑरोरा, अभी कुछ टाइम पहले की बात मैं आपको बता रहा हूँ। तो बात यह है कि हाल ही में एक इंटरनेशनल टीम ऑफ जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने यहाँ पर कुछ ऑब्जर्वेशन किया है और ये देखा है कि जो ये ऑरोराज है ना, ये कहीं ना कहीं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिल रहा है। ये जो ग्रीन वाला बादल है, ये ग्रीनिश एरिया जो आपको लाइट दिख रही है ग्रीन वाली, ये कहीं ना कहीं इसमें कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में एसोसिएशन देखने को मिलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड भी यहाँ पर मिलती हुई नजर आएगी। इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिली हैं, नोटिस की गई हैं। तो ये मैटर क्या है मैं आपको समझाता हूँ। पहली चीज़, ऑरोरा होते क्या है, कैसे बनते हैं, ये आपने समझना होगा। जो हमारा सूरज होता है, सूर्य है, सन, सन क्या करता है, बहुत सारे अपने जो चार्ज पार्टिकल से अपने कोरोना से रिलीज करता है। इस प्रकार से कह सकते हो जो सोलर विंड है सन के आसपास से वो निकल रही होती है, सोलर फ्लेयर्स यहाँ पे सन के आसपास से निकल रहे होते हैं। लेकिन हमारी पृथ्वी जो है ना, हमारी पृथ्वी पर डायरेक्टली यहाँ पर ये जो सोलर विंड है वो अफेक्ट कर सकती है, डायरेक्टली हिट कर सकती है। लेकिन हमारी पृथ्वी को एक चीज़ है जो कि इन सोलर विंड से बचाती है। वो चीज़ क्या है? वो है हमारी मैग्नेटिक फील्ड्स। ठीक है, जो ये मैग्नेटिक फील्ड आपको दिख रहा होगा, ये बेसिकली एक शील्ड का काम कर रही है, जिससे जो ये सन की सोलर विंड्स हैं वो पृथ्वी तक पहुंच नहीं पाते हैं डायरेक्टली, इसका कोई बुरा असर भी नहीं पहुंचता है। लेकिन ये फील्ड कुछ इस प्रकार से हैं जिससे कि जो ये सोलर विंड्स हैं, जो सन से सोलर विंड्स निकल रही हैं, वो यहाँ पे पृथ्वी पर डायरेक्टली ना होकर ऐसे जाती हैं और ऐसे घूमकर ऊपर नदर्न एरिया में और सदर्न एरिया में पड़ती हैं। ठीक है, आप समझ रहे हो मेरी बात। ये जो पृथ्वी है, यहाँ पे सन है, सन की जो ये सोलर विंड से निकल रही हैं, लेकिन क्योंकि यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है, इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से डायरेक्टली पृथ्वी पर सोलर विंड्स नहीं पहुंचती है, लेकिन ऐसे घूमकर ऊपर नॉर्थ वाला हिस्सा और साउथ वाले हिस्से पर पहुंच जाती हैं। तो कहोगे क्या हो गया? तो नॉर्थ वाले हिस्से पर जो ये लाइट पहुंचती है ना, सोलर विंड्स पहुंचती हैं, जब ये हमारे अर्थ के आयोनोस्फीयर से मिल जाती हैं तब ऑरोरा बनता है, अर्थ के एटमॉस्फेयर से मिल जाती है। अब अर्थ का आयोनोस्फीयर क्या है, ये आप देख पा रहे हो पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर कई सारे लेयर्स हैं, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere, यहीं पर आयोनोस्फीयर भी आपको बाहर देखने को मिलेगा। तो जो सोलर विंड्स निकल रही हैं, जैसी वो आयनोस्फीयर के कांटेक्ट में आएंगी, इस वाले पर्टिकुलर एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आएंगी, ये ऑरोरा को बनाती हैं इस प्रकार से। तो सोलर विंड्स आयनोस्फीयर में आते ही इस प्रकार से ऑरोरा को बनाता है। लेकिन ये जो ऑरोरा है ये नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में ही केवल देखने को मिलते हैं और इनको अलग अलग नाम से भी जाना जाता है, ये भी ध्यान रखना। नदर्न हेमिस्फीयर में इस फेनोमेना को बोला जाता है ऑरोरा बोरियलिस और सदर्न हेमिस्फीयर में इसको बोला जाता है ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस। अब ये नदर्न एरिया और सदर्न एरिया में क्यों दिखाई पड़ता है, रीजन मैं आपको बता चुका हूं, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड्स हैं, इसकी वजह से ये जो सोलर विंड्स है घूमकर ऊपर से और नीचे से, यानी कि नदर्न एरिया में और सदर्न एरिया में सीधे जाते हैं और वहाँ पे आयोनोस्फीयर के साथ में कांटेक्ट करते हैं और आयोनोस्फीयर के में मिलते ही इस प्रकार से जो ऑरोरा है वो बनता हुआ नजर आता है, ऑरोरा प्रोड्यूस होता हुआ नजर आता है। क्लियर हो गया? आगे आते हैं।
नाउ नेक्स्ट आर्टिकल में बात की जा रही है देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। तो देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी न्यूज़ में जीएस पेपर नंबर थ्री हमारा जो एनवायरनमेंट वाला सेक्शन है उसके साथ में इस आर्टिकल को लिंक किया जा सकता है। नाउ मैटर क्या है वो समझते हैं। तो रिसेंटली यहाँ पर प्री मानसून साइन सर्वे, ये जो सर्वे हुआ है देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, वहाँ पे कई सारे जो एनिमल्स हैं वो यहाँ पर रिकॉर्ड करे गए इस सेंचुरी में, जिस वजह से ये न्यूज़ में है। तो एक कारण है जिसकी वजह से ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी न्यूज़ में है। कारण तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन इस सेंचुरी के बारे में आपसे काफ़ी कुछ चीज़ें पूछी जा सकती हैं। सबसे पहली चीज़, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ओडिशा जो राज्य है वहाँ पर देखने को मिलेगी। ठीक है, हीराकुंड डैम, महानदी जो महानदी रिवर पे हीराकुंड डैम बना हुआ है। दूसरा यहाँ पर एक रिजर्वायर है ओडिशा के अंदर में, उसके बीच में ये डिब्रूगढ़, सॉरी डिब्रूगढ़ बोल रहा हूँ, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको नजर आएगी। ओडिशा कहाँ पर है तो आपको ये इंडिया का मैप देखने को मिलेगा और यहाँ पर जाना पड़ेगा ईस्टर्न साइड में। यह है ओडिशा। ओडिशा से कौन कौन सी कंट्रीज हैं, सॉरी कंट्रीज बोल रहा हूँ, कौन कौन से स्टेट्स जो कि अपने बाउंड्रीज को शेयर करते हैं, तो नॉर्थ में है वेस्ट बंगाल, झारखंड, इधर वेस्ट में है छत्तीसगढ़, साउथ में है आंध्र प्रदेश और इधर ईस्टर्न साइड में है बे ऑफ बंगाल। ठीक है, आगे आते हैं। अब बोला जा रहा है कि जो ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा 1985 में दिया गया था। इसके बारे में जो हमारे फ्रीडम फाइटर हैं वीर सुरेंद्र साई जी, इनको लेकर भी यहाँ पर कह सकते हो मतलब स्पेशल मेंशन किया गया है इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, क्योंकि जो वीर सुरेंद्र साई जी हैं इनकी वजह से हुआ क्या था कि जब अंग्रेजों के साथ में विद्रोह चल रहा था, अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह चल रहा था, तो उस समय पर जो ये वीर सुरेंद्र साई जी थे, इन्होंने अपना जो बेस है वो इसी सेंचुरी के अंदर बनाया था। इस वजह से यहाँ पर थोड़ा इतिहास से इसको लिंक किया जाता है। उसके अलावा यहाँ पे अलग अलग प्रकार के जानवर, अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, उसको लेकर इन्फॉर्मेशन है, वहाँ पर आपको इतना जोर देने की आवश्यकता नहीं है। अब बात यह आती है कि देवरीगढ़ 48 इनिशिएटिव भी न्यूज़ में है, ये क्या है? देखो ये जो वाइल्ड लाइफ है इसका जो डिवीजन हुआ हुआ है, ये डिवीजन यहाँ पर इसी डिवीजन ने लॉन्च किया था देवरीगढ़ 48 इनिशिएटिव, ताकि जो विलेजर्स हैं, जो गांव के लोग हैं, है ना, उनको जानवरों से यहाँ पर बचाया जा सके, वाइल्ड लाइफ से यहाँ पर उनको बचाया जा सके या वाइल्ड लाइफ को उनसे बचाया जा सके। तो आप दोनों ही तरीके देख सकते हो। ठीक है, और हीराकुंड डैम भी आपको पास में देखने को मिलेगा। तो हीराकुंड डैम एक सबसे बड़े मेजर डैम की कैटेगरी में रखा जाता है इंडिया के अंदर में, और कह सकते हो एक मल्टीपर्पज़ रिवर वैली प्रोजेक्ट भी है जो कि इंडिया की देश की आज़ादी के बाद में इसको स्टार्ट किया गया था 1957 में। ठीक है, तो ये हीराकुंड डैम के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हो गई हैं। तो दोस्तों ये थे सारे के सारे आर्टिकल्स। आई होप आपको मज़ा आ चुका होगा, बहुत कुछ जानने को मिला होगा। लेकिन अभी ना ये जो मज़ा है, देखते हैं कि आपने कितने अच्छे से चीज़ों को सुना है। अब क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। यूपीएससी के नए वाले ट्रेंड के जैसे क्वेश्चंस हैं वैसे क्वेश्चंस मैं लाना शुरू कर चुका हूं। आपको पता है कल से ऐसे क्वेश्चंस आने शुरू हो चुके हैं, लोगों को काफ़ी पसंद आए हैं, लोगों ने काफ़ी सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट भी किए हैं। आज अटेम्प्ट करना, स्टार्टिंग में आपको सारे क्वेश्चंस बताऊंगा, उसके आंसर्स देना, लास्ट में एक साथ में सभी क्वेश्चन के आंसर भी बताऊंगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन हमारा प्रीलिम्स रैपिड फायर का बात करता है इजिप्ट के बारे में। इजिप्ट के रेफरेंस में आपको तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है इनमें से कितने स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट सही है ये नहीं बताना, कितने स्टेटमेंट सही है वो बताना है। पहली चीज, इजिप्ट एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है जो कि स्थित है नॉर्थ ईस्टर्न अफ्रीका में और सिनई पेनिनसुला में जो कि वेस्टर्न एशिया का हिस्सा है। दूसरा स्टेटमेंट, जो नाइल है ये एकलौती रवि नदी है जो इजिप्ट में बहती है पूरे साल। तीसरा स्टेटमेंट, इजिप्ट के जो बॉर्डर्स हैं, इजिप्ट में नॉर्थ साइड में तो आता है मेडिटेरेनियन सी, लेकिन वेस्ट साइड में आता है रेड सी। अब बहुत ध्यान से चीज़ों को सुनना और इसको मेमोराइज करने की कोशिश करो, मैंने क्या पढ़ाया था आपको। अब इसके बेसिस पर बताओ इनमें से कितने स्टेटमेंट सही हैं। ऑप्शन ए केवल एक स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीनों सही हैं, या ऑप्शन डी इनमें से कोई सा भी स्टेटमेंट सही नहीं है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर व्हाइट रम्ड वल्चर के बारे में बात की जा रही है। दो स्टेटमेंट दिए गए हैं व्हाइट रम्ड वल्चर को लेकर, बताना है कौन सा सही है। पहला statement, white rumped vulture medium size का वल्चर है जो केवल और केवल इंडिया के वेस्टर्न घाट्स में पाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट, इस वाइट वाइट रम्ड वल्चर को आईयूसीएन के रेड लिस्ट के अंदर में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। तो बताओ दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, B two only, C दोनों सही हैं, या डी दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में केदारनाथ टेम्पल को लेकर पूछा गया है। केदारनाथ टेम्पल को लेकर तीन स्टेटमेंट से बताना इनमें से कितने स्टेटमेंट सही है, कौन सा नहीं कितने। पहला स्टेटमेंट, केदारनाथ एक हिंदू टेम्पल है जो कि लॉर्ड शिव जी को डेडिकेट किया गया है। दूसरा स्टेटमेंट, ये टेम्पल गढ़वाल वाला जो हिमालयन रेंज है उत्तराखंड के अंदर वहां पर स्थित है। तीसरा स्टेटमेंट, जो छोटा चारधाम पिलग्रिमेज सर्किट है उसका एक हिस्सा है केदारनाथ टेम्पल। तो बताओ इन तीनों स्टेटमेंट्स में से कितने स्टेटमेंट सही हैं। ऑप्शन ए केवल एक सही है, ऑप्शन बी केवल दो सही है, ऑप्शन सी तीनों सही है, या ऑप्शन डी इनमें से कोई सा भी सही नहीं है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे ऑरोरा के बारे में पूछा गया है। ऑरोरा को लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला, ऑरोरा जो है ये तब बनते हैं जब सन के कोरोना से निकला हुआ चार्ज पार्टिकल हमारे अर्थ के आयोनोस्फीयर के साथ में मिलता है, तब ऑरोरा बनता है। दूसरा स्टेटमेंट, ये ऑरोरा केवल और केवल पृथ्वी के नदर्न हेमिस्फीयर में बनता है और कहीं नहीं बनता। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, B two only, C दोनों सही है, या डी दोनों गलत है। नाउ अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपोल्शन सिस्टम के बारे में, एआईपी सिस्टम के बारे में। एआईपी सिस्टम को लेकर अगेन दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, जो एआईपी सिस्टम है ये हमारे ये, ये क्या करता है, ये एक सबमरीन को ना पावर देता है कि वो लंबे समय तक सबमरीन पानी के अंदर रह सकती है। दूसरा, ये एआईपी सिस्टम सबमरीन की जो आवाज़ होती है उसको भी यहाँ पर नॉइस लेवल्स को कम कर सकता है, जिससे सबमरीन को डिटेक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो बताओ इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, B two only, C दोनों सही हैं, या डी दोनों गलत हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आसान है। आईएनएस सुनैना एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है, दस्तक मारने वाला जहाज़ है, जो कि हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है। ये कौन सी क्लास को बिलोंग करता है आपने बताना है। क्या ये कलवरी क्लास का जहाज़ है, क्या ये सरयू क्लास का जहाज़ है, क्या ये दिल्ली क्लास का जहाज़ है, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये थे सारे के सारे क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। चलो फिर देखना स्टार्ट करते हैं कि एग्जैक्टली क्या क्या आंसर्स है इन सभी प्रश्न के। लास्ट वाले क्वेश्चन से आंसर को देखना स्टार्ट करेंगे। तो आखिरी क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि आईएनएस सुनैना एक पेट्रोल वेसल हाल ही में न्यूज़ में कौन सी क्लास को बिलोंग करता है, तो आपको पढ़ाया था सरयू क्लास को ये बिलोंग करता है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। फिर अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था एआईपी सिस्टम को लेकर, बताओ दो स्टेटमेंट है कौन सा सही है। दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि एआईपी सिस्टम के माध्यम से जो सबमरीन है वो लंबे समय तक पानी में रह सकती है। दूसरी चीज़, सबमरीन की जो नॉइस लेवल्स हैं वो भी कम हो सकती हैं, जिससे सबमरीन को डिटेक्ट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसका सही उत्तर option number C, both one and two. फिर अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया ऑरोरास को लेकर, बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा सही है। तो यहाँ पर केवल एक स्टेटमेंट सही है, पहला वाला, दूसरा गलत है, क्योंकि आपको बताया था ऑरोरा कब बनता है, जब सन के कोरोना से निकले हुए चार्ज पार्टिकल अर्थ के आयोनोस्फीयर के साथ में इंटरेक्ट करते हैं, मिलते हैं, उसके बाद ऑरोरा बनता है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, क्यों? क्योंकि ऑरोरा हमारे पृथ्वी के नदर्न हेमिस्फीयर के साथ साथ सदर्न हेमिस्फीयर में भी बनता है। सदर्न ऑस्ट्रेलिया का नाम मैंने आपको बताया था, याद आ रहा होगा। इस वजह से दूसरा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि दूसरा स्टेटमेंट बोल रहा है कि ये जो ऑरोराज हैं केवल और केवल नदर्न हेमिस्फीयर में फॉर्म होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था केदारनाथ टेम्पल को लेकर, तो बताना था इसमें से कितने स्टेटमेंट सही हैं। तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। पहला हिंदू टेम्पल है, लॉर्ड शिव जी को डेडिकेटेड। दूसरा भी सही है, गढ़वाल के हिमालयन रेंज में आपको ये टेम्पल देखने को मिलेगा। तीसरा भी सही है, छोटा चारधाम का एक हिस्सा है। फिर पूछा गया था व्हाइट रम्प्ड वल्चर को लेकर, यहाँ पे दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये वाला जो गिद्ध है ये केवल इंडिया के वेस्टर्न घाट्स में पाया जाता है, ऐसा पढ़ा था क्या? नहीं, इंडिया के साथ साथ काफ़ी सारे और देश हैं वहाँ पर भी पाया जाता है। उसके अलावा दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि आईयूसीएन रेड लिस्ट में इस वल्चर को लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में कवर किया गया है। अगेन ये भी गलत है, लीस्ट कंसर्न नहीं, क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है। तो इसका सही उत्तर नेदर वन नर टू, यानी ऑप्शन नंबर डी। फिर आपसे पूछा गया इजिप्ट को लेकर कि बताओ इन तीनों स्टेटमेंट्स में से कितने स्टेटमेंट सही है। यहाँ पर मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत किया होगा, तो बताओ किन किन लोगों ने यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन सही किया है। पहला वाला इजिप्ट को लेकर, पहला स्टेटमेंट सही है, हाँ बिल्कुल सही है। इजिप्ट एक ट्रांसकॉन्टिनेंटल कंट्री है जिसका एक हिस्सा अफ्रीका में, एक हिस्सा सिनाई पेनिनसुला में। दूसरा स्टेटमेंट ये भी सही है, नाइल नदी एक लौती नदी है जो कि इजिप्ट में पूरे साल बहती है। तीसरा स्टेटमेंट ये गलत है, कहोगे क्यों गलत है, आपने तो पढ़ाया था कि इजिप्ट के नॉर्थ में मेडिटेरेनियन सी है, ठीक है, लेकिन क्या ये पढ़ाया था कि वेस्ट में रेड सी है? नहीं, रेड सी कहाँ पर है? इजिप्ट के जस्ट ईस्टर्न साइड में, यहाँ पर है ना। और रेड सी और मेडिटेरेनियन सी के बीच में एक स्वेज कैनाल है जो कि इन दोनों समुद्रों को जोड़ता है, है ना, पढ़ा था ना, याद आ रहा होगा आपको। तो बेसिकली रेड सी वेस्ट में नहीं ईस्ट में है। एक वर्ड ने यहाँ पर गेम चेंज कर दिया, तो इस वजह से थर्ड स्टेटमेंट हटा सकते हो, पहला और दूसरा सही है, that is why option number B, केवल और केवल दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर सही हैं। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा डिस्कशन। आई होप आपको मजा आ चुका होगा, बहुत कुछ आपको इस वीडियो से जानने को मिला होगा। नाउ करते हैं इस लेक्चर का एंड और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।